नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का हमारे इस YouTube channel BHU study capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है जो BHU में एडमिशन लेना चाहते हैं, जिन्होंने BHU की काउंसलिंग कराई है लेकिन अभी तक उनका एडमिशन नहीं हो पाया है, किसी कारण से अभी तक उनका वेटिंग लिस्ट शो कर रहा है। यानी बी एच आप सभी जब इस वीडियो का थंबनेल आपने देखा होगा, आप सभी इस वीडियो पर क्लिक किए होंगे तो आप सभी को जिज्ञासा रही होगी कि आखिर ये वीडियो किस निमित्त बनाया गया है कि BHU की सीटें अभी बची हुई हैं। हाँ, बिल्कुल खाली हो सकती हैं BHU की बहुत सारी सीटें। आज का वीडियो आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप बातों को सही ढंग से समझेंगे तो इस वीडियो के माध्यम से आपकी बहुत सारी सीटें खाली हो सकती हैं और जिनका एडमिशन पेंडिंग है उनका एडमिशन हो सकता है। इस वीडियो का जो मूल तत्व होगा वो BHU प्रशासन और छात्रों के बीच अगर दोनों मिल करके एक दूसरे का सहयोग करते हैं तो BHU की सीटें खाली हो सकती हैं। इसको लेकर के मैं डिटेल में इस वीडियो में डिस्कशन करने वाला हूं, आपको बहुत सारी चीज़ें समझाने वाला हूं। वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, समझिएगा, उसके बाद आप एक्शन लेंगे तो दोनों को फ़ायदा होगा, छात्रों को फ़ायदा होगा और प्रशासन को भी फ़ायदा होने वाला है। लेकिन उससे पहले जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें BHU से रिलेटेड लगातार अपडेट के लिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, BHU की काउंसलिंग लगातार चल रही थी और मैक्सिमम फैकल्टीज में जो काउंसलिंग है वो लगभग समाप्त हो चुकी है। BHU की काउंसलिंग समाप्त होने के बाद जिनका हाई मेरिट पर था उनको तो कोई ना कोई सब्जेक्ट अलॉट हुआ है, लेकिन जिनका कॉल लेटर गया था लेकिन उनका इंडेक्स कुछ कारण से कम था, उनको अभी तक कोई ना कोई, कोई भी सब्जेक्ट नहीं अलॉट हुआ है। और कट ऑफ की बात करें तो पिछली बार जहां पर 140 पर एडमिशन हुआ था, इस बार वहां पर 160 पर एडमिशन हुआ है। तो इसके पीछे कारण क्या है, इसके पीछे गलती किसकी है और इसके पीछे सुधार हम क्या कर सकते हैं कि BHU का जो कट ऑफ 160 जा रहा है अभी भी, जो कि पिछले साल 140 गया था, इसी प्रकार अन्य संकायों में भी हुआ है। यानी मैं एक एग्जांपल के तौर पर आपको बता रहा हूं कि जहां पर 160 कट ऑफ जा रहा गया हुआ है, वहां पर 140 पर पिछली बार एडमिशन हुआ था। तो इसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे जो कारण है वो है ऑनलाइन काउंसलिंग। इसमें मैं ना ही किसी छात्र को दोष दे रहा हूँ, ना ही प्रशासन को दोष दे रहा हूँ। ये एक ऐसा माहौल बन गया है, उसके कारण से एक ऐसा कंडीशन बन गया, उसके कारण से यहाँ पर BHU की बहुत सारी सीटें फंस गई हैं। इसमें ना ही किसी छात्र की गलती है, ना ही प्रशासन की गलती है, इसमें सुधार की ज़रूरत है। जैसा कि आप सभी को पता है, BHU की काउंसलिंग ऑनलाइन हुई थी, उसके वजह से जो छात्र यहाँ पर नहीं भी आना चाहते थे, यहाँ पर नहीं भी पहुँचना चाहते थे, वो भी ऑनलाइन तरीके से अपनी उन्होंने काउंसलिंग करा ली। जिन्होंने किसी और विश्वविद्यालय में एडमिशन ले लिया है वो भी BHU में अपनी काउंसलिंग कराए हैं। और उसके बाद अगर उनका BHU में एडमिशन हो जाता है, उनका अगर BHU में एडमिशन हो गया है तो वो अपना फ़ी पेमेंट भी कर देते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है BHU की फ़ी जो है वो बहुत अधिक नहीं है। उसके वजह से जो छात्र हैं वो अपना फ़ी पेमेंट करके और पेंडिंग में छोड़े हुए हैं, यानी उन्होंने अपना सब्जेक्ट अलॉट करवा लिया है और फ़ी पेमेंट कर दिया है। उसके बाद अपना इंतजार कर रहे हैं कि BHU में अगर उन्हें जो सबसे बेहतर सब्जेक्ट चाहिए वो अगर अपग्रेड होकर के मिलता है तो वो एडमिशन लेंगे, और अगर अपग्रेड नहीं होता है तो वो एडमिशन उसी प्रकार छोड़ देंगे, वो रिफंड भी नहीं कराएंगे। ऐसा बहुत सारे लोगों के मन में मानसिकता बन गई है और इस मानसिकता को देखते हुए, इस मानसिकता के कारण बहुत सारी BHU की सीटें फंसी हुई हैं। जैसा कि मेरे जानकारी में बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया है, एलयू में ले लिया है, लखनऊ यूनिवर्सिटी में ले लिया है, उसके बाद इसी प्रकार अदर स्टेट्स में भी किसी ने डीयू में एडमिशन ले लिया है और अदर स्टेट में जो भी विश्वविद्यालय हैं उन्होंने एडमिशन वहाँ पर ले लिया है, लेकिन उन्होंने BHU में भी फी पेमेंट करके और अपना एडमिशन ले लिया है। तो इसके पीछे उस छात्र की गलती नहीं है, लेकिन उस छात्र की गलती नहीं है, वो एडमिशन लेना चाहता है BHU में, लेकिन वो इंतजार कर रहा है कि उसका सब्जेक्ट अपग्रेड होगा तो वो एडमिशन लेगा। और उसके बाद जिन्होंने फ़ी पेमेंट कर दिया है, अपना फ़ी रिफंड कराना चाहते हैं, उनको उसमें भी समस्या आ रही है ऑफलाइन रिफंड को लेकर के। तो आप सभी से सबसे पहले मुझे एक आपसे निवेदन करता हूं, आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, जितने छात्र एडमिशन लिए हैं BHU में, और अगर आप BHU में नहीं पढ़ना चाहते हैं, यानी आपने अगर एडमिशन लिया है BHU में, अपना एडमिशन करा लिया है, यानी आपको सब्जेक्ट अलॉट हुआ था, आपने फ़ी पेमेंट कर दिया है, और लेकिन फिर भी आप BHU में नहीं पढ़ना चाहते हैं, किसी और विश्वविद्यालय में आपने एडमिशन ले लिया आपने बेहतर सब्जेक्ट से, या फिर किसी कारण से BHU में नहीं पढ़ना चाहते हैं, दूसरे विश्वविद्यालय में पढ़ना चाहते हैं, तो अगर आपने BHU में एडमिशन ले लिया है तो कृपया करके BHU का जो ऑफलाइन प्रोसेस है फ़ी पेमेंट फ़ी रिफंड का, उसको पूरा कर लीजिए और अपना एडमिशन कैंसिल करा लीजिए। अगर जितने छात्र अपना एडमिशन कैंसिल कराएंगे, मैं बता रहा हूँ सारे संकायों में बहुत सारी ऐसी सीटें फंसी हुई हैं जिसके कारण जो छात्र हैं वो BHU में नहीं पढ़ने वाले हैं, फिर भी उन्होंने फ़ी पेमेंट कर दिया है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सभी से निवेदन है कि आप सभी BHU का जो फ़ी रिफंड प्रोसेस है उसको फॉलो करते हुए कृपया करके BHU का जो आपका एडमिशन है उसे कैंसिल करा लें। अगर आपको जिन्हें भी BHU में उस सब्जेक्ट के आधार पर नहीं पढ़ना है वो कृपया करके अपना एडमिशन कैंसिल करा लें। एडमिशन कैंसिल कराने से क्या होगा, जितनी सीटें हैं, यानी जितनी सीटें आपने कवर की हुई हैं, तो किसी और का भला हो जाएगा, यानी जो नीचे रैंक वाले हैं उनका ऑटोमेटिकली उनका जो वेटिंग शो कर रहा है उनका वेटिंग क्लियर होगा और उन्हें कोई ना कोई सब्जेक्ट मिल जाएगा। तो ये पुण्य का काम है, ये आपके लिए भी बेहतर है, आपके मित्रों के लिए भी बेहतर है और BHU के लिए भी बेहतर है। यानी अगर कहीं पर 700 सीटें हैं और 500 सीटों के छात्र 700 सीटों पर उन्होंने फ़ी पेमेंट करके एडमिशन ले लिया है और 200 छात्र अगर BHU में एडमिशन नहीं लेते हैं, उन्होंने एडमिशन भले ले लिया लेकिन BHU में पढ़ने नहीं आते हैं, तो सिर्फ 500 छात्र पढ़ेंगे और 200 सीटें पेंडिंग रह जाएंगी पूरे साल के लिए। यानी उस बैच में BHU का भी नुकसान होगा, उन छात्रों का भी नुकसान होगा जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, किसी कारण से कुछ मार्क्स से वो पीछे रह गए हैं और सीटें खाली होते हुए भी वो BHU में नहीं पढ़ पाएंगे। ये जो उनके लिए गोल्डन टाइम है, जो उनका गोल्डन पीरियड है, वो नुकसान हो जाएगा। तो इसको देखते हुए जितने छात्रों ने भी एडमिशन ले लिया है BHU में लेकिन BHU में नहीं पढ़ना है, तो कृपया करके BHU का जो रिफंड प्रोसेस है उसको जल्द से जल्द आप सभी प्रोसेस पूरा करवा लें और अपना एडमिशन कैंसिल करा रहे हैं। ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से। और हम सभी लगातार प्रशासन से प्रशासन से इसकी बातें भी कर रहे हैं किस प्रकार से आपको रिफंड का जो प्रोसेस है उसको और आसान बनाया जा सके। और इसका आसान बहुत जल्द ही हम प्रयास कर रहे हैं कि प्रशासन इस पर आपको रिफंड का एक आसान प्रोसेस दे दे और आपका एडमिशन आसानी से कैंसिल करा सकें आप। इसके लिए लगातार प्रशासन से बातें हो रही हैं, इसलिए चैनल के साथ बने रहिएगा। जैसे ही इस पर मेरे पास कोई Update आएगी मैं इस पर आपको तुरंत Update दूंगा, इसलिए चैनल के साथ बने रहिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक करें ना करें, लेकिन इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि आप शेयर करेंगे तो ये वीडियो बहुत सारे लोगों तक पहुंचेगा और जितने अधिक लोगों तक पहुंचेगा उतने अधिक लोगों का भला होगा, क्योंकि जहां पर 700 सीटें हैं, मेरे जानकारी में बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जो कि फंसी हुई हैं।
बता रहा हूँ फैकल्टीज में इसी प्रकार ऐसे एग्जाम्पल हैं जहाँ 700 सीटें हैं, वहाँ इस बार सिर्फ अगर यही कंडीशन रही तो सिर्फ 500 छात्र पढ़ेंगे और 260 छात्र जिन्होंने एडमिशन लिया है वो नहीं पढ़ने वाले हैं। ऐसे बहुत सारे कंडीशन बने हुए हैं, इसलिए इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप सभी कृपया करके अपना फ़ी रिफंड करा लीजिए, अपना एडमिशन कैंसिल करा लीजिए, अपने भाइयों का भला कर दीजिए। और BHU प्रशासन से भी मेरी बातें हो रही हैं, मैं अपना बात जिस प्रकार से भी होगा रखने का प्रयास करूँगा कि BHU प्रशासन फ़ी रिफंड का आसान प्रोसेस कर दे, बहुत ही आसान प्रोसेस कर दे, उसको लेकर के मैं चर्चा कर रहा हूँ ताकि आप सभी अपना एडमिशन आसानी से कैंसिल करा सकें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, एक बार फिर से कह देता हूँ, और वीडियो को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।